हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम रिवीजन करेंगे बायोलॉजी, जो कि किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो, रेलवे में लोको पायलट का हो या टेक्नीशियन हो, या जहाँ भी जो ये आपका बायोलॉजी पूछा जाएगा, तो ये सभी गवर्नमेंट एग्ज़ाम में आपकी हेल्प करेगा। तो हम जल्दी से quick revision करेंगे इसका, क्योंकि जो है एग्ज़ाम टाइम में हमें, तो हम इसका quick revision करेंगे जिससे कि एग्ज़ाम टाइम में या एग्ज़ाम के कुछ दिन, कुछ घंटे पहले अगर हम इसे रिवाइज़ करें तो तुरंत हमें एक बार जो भी हमने पढ़ा है वो हमें याद हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं कि हार्ट का काम क्या है, ठीक है। हमारे, हमारा जो शरीर है वो पूरे रक्त, ब्लड पे काम करता है। हर शरीर में आप देखेंगे कि हर जगह ब्लड होता है। ब्लड का काम होता है कि लंग से ऑक्सीजन लेना, लंग जो है हमारा फेफड़ा जो है वहाँ पे ऑक्सीजन का आदान प्रदान होता है। जैसे कि हम जब, जब नाक से अपने सांस को खींचते हैं, अंदर लेते हैं, तो वहाँ उसमें ऑक्सीजन होता है। ऑक्सीजन लंग्स में, लंग्स जो है वहाँ से ऑक्सीजन वो हार्ट में जा, ब्लड में एक्सचेंज होता है और फिर वो हार्ट को वो ऑक्सीजन वाला ब्लड चला जाता है। और हार्ट हमारे शरीर में जो कार्बन डाइऑक्साइड जिसे सी ओ टू कहते हैं वो लंग्स में लाता है और लंग्स उसे बाहर कर देता है। तो इसमें जैसे कि लंग्स से हमें ऑक्सीजन, तो क्या होता है कि हम बाहर से ऑक्सीजन लेते हैं लंग्स के थ्रू, ठीक है, फिर वो जाता है लंग्स में, लंग्स में वो ऑक्सीजन में मिल जाता है ओ टू, फिर वो उसको सप्लाई कर देता है हार्ट को, ठीक है। फिर उसके बाद हार्ट क्या करता है, उसे पंप करता है पूरे बॉडी में। साथ ही साथ ये हार्ट का एक और काम है कि हमारे बॉडी से जो सी ओ टू होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे शरीर के अंदर होता है, वो हार्ट ब्लड, ब्लड के थ्रू पंप करता है लंग्स में, ठीक है, और लंग्स उसे फिर बॉडी से बाहर कर देता है। जैसे हम कभी सांस लेते हैं फिर सांस छोड़ते हैं तो वो बॉडी से बाहर चला जाता है, ठीक है। तो ये काम होता है। फिर अब जब हमारे लंग्स के बाद हमारे हार्ट, जो हमारे दिल हृदय में जो ऑक्सीजन और ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, वो कैसे काम करता है, उसमें कौन-कौन सी प्रक्रिया है, तो हम आगे इन सभी को देखते हैं, ठीक है। जो हमारा हार्ट है ना, इसके चार फंक्शन है, ठीक है। ये चार भाग में डिवाइड होता है। जैसे ये देखिए, आप ऐसे देखेंगे तो ये देखिए, ये एक और ये दो तीन चार, ठीक है। इसको हम पहला मान लेते हैं, इसको दूस-, इसको दूसरा मान लेते हैं, इसको तीसरा मान लेते हैं और इसको चौथा मान लेते हैं, ठीक है। चार होता है। इधर का जो है ये पूरा इम्प्योर ब्लड होता है, इम्प्योर मतलब कि इसमें सी ओ टू प्रेजेंट होता है। और इधर का जो है अपने राइट साइड का, तो इधर का जो है ये प्योर ब्लड होता है, इस क्योंकि इसमें केवल ऑक्सीजन होता है जो कि हमारे पूरे शरीर को ज़रूरत होती है, ठीक है।
तो इन सब के अपने अपने नाम होते हैं, जैसे कि अगर अपने लेफ्ट साइड में जो ऊपर वाला होता है उसे कहते हैं राइट एट्रियम, फिर उसी के नीचे वाले को हम कहते हैं राइट वेंट्रिकल, ठीक है, नीचे वाले को हम कहते हैं राइट वेंट्रिकल, ठीक है। फिर अगर हम लेफ्ट साइड में जाएं तो वहाँ पे लेफ्ट एट्रियम कहते हैं, फिर उसके बाद हम कहते हैं उसके नीचे वाले को लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक। अब जैसे इन दोनों को, इन दोनों का जो चैम्बर है, जैसे कभी मान लीजिए लेफ्ट एट्रियम फिल हो गया, ठीक है, तो अब क्या करेगा कि फिर ये यहाँ पे एक चैम्बर होता है जो बंद होता है, जिसे हम कहते हैं माइट्रल वाल्व, ठीक है, माइट्रल वाल्व होता है। ये क्या होता है, जब लेफ्ट एट्रियम आपका फिल हो जाता है तो फिर ये वाला चैम्बर खुल जाता है, जिससे कि ज़्यादा बल ब्लड स्टोर हो सके। तो वो ज़्यादा ब्लड स्टोर होकर कहाँ जाता है, जब ये वाल्व खुलेगा तो नीचे वाला लेफ्ट वेंट्रिकल में ये आ जाता है, ठीक है। ठीक उसी तरह यहाँ पर है ट्राई ट्रिकुस्पाइड वाल्व, ठीक है, ट्रिकुस्पाइड वाल्व होता है। सेम ये भी वैसे ही काम करता है जैसे अपना लेफ्ट वेंट्रिकल काम करता है। और इसमें क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि जो अपना राइट एट्रियम है, ठीक है, जब ये इसमें ब्लड फिल हो जाता है तो ये चैम्बर खुल जाता है, ये जो ढक्कन ये खुल जाता है और सीधे आ जाता है राइट वेंट्रिकल में। तो इस जो जिसको आप ढक्कन कह रहे हैं, मतलब इसको हम क्या कहते हैं, ट्राइस्कोपाइड वाल्व, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे क्लियर दिखा देता हूँ, ये देखिए ट्राइस्कोपाइड ट्रिकोस्पाइड वाल्व कहते हैं, ठीक है। तो आप तो ये जान गए कि ये मतलब पूरे हार्ट में जो चार चैम्बर होते हैं, जिसमें एक दो लेफ्ट साइड होते हैं, दो राइट साइड होते हैं, जिसमें कि सब पहला राइट एट्रियम, फिर राइट वेंट्रिकल, ठीक है, राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल, फिर उसके बाद अपने लेफ्ट लेफ्ट साइड जाएंगे तो लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। और इन दोनों को जो बीच में डिवाइड करता है लेफ्ट और राइट को, तो उसे कहते हैं, अगर लेफ्ट साइड हम देखें तो माइट्रल वाल्व, और फिर अगर राइट साइड देखें तो ट्रिस्कोपाइड वाल्व, ठीक है। अब इन चारों को जब दो हिस्सा दो भागों में डिसाइड करता है, जिसे लेफ्ट राइट कहते हैं, उसे ऊपर वाले को हम कहते हैं एट्रियल सेप्टम, ठीक है, और जो नीचे वाला जो बड़ा वाला हिस्सा है उसे कहते हैं वेंट्रिकल वेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। तो ये है पूरा आपके हमारा जो हार्ट है वो किस तरह अलग अलग डिवाइड है। तो ये था पूरा डिवाइड का। अब जानते हैं ये काम कैसे करता है, ठीक है, कौन से ब्लड किधर से आते हैं, कैसे काम करते हैं, तो ये हम जानते हैं इसमें। हमारा जो हार्ट है ना वो पूरे तेरह मतलब तेरह स्टेप में काम करता है। वो ब्लड लेता है, फिर स्टोर करता है, फिर पंप करता है, फिर वो पूरे बॉडी में जाके फ्लो होता है, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं कि ब्लड आता कैसे है, मतलब कि ब्लड ब्लड जो फंक्शन है वो काम कैसे करता है, ठीक है। तो जो सबसे पहले ब्लड आता है वो आता है पल्मोनरी वेंस से, ठीक है, ये पल पल्मोनरी वेंस, ठीक है। फिर इसके बाद ये जाता है आपका लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम, ठीक है, हम शॉर्टकट में ही लिखता हूँ। फिर उसके बाद जाता है माइट्रल वॉल्व्स, ठीक है, जो अपना आपको बताया था कि राइट साइड में होता है, ठीक है। फिर यहाँ से वो चेंज होके जाता है बड़े बड़े वाले में, फिर वो वहाँ से जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल्स में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से चेंज होके ये चेंज होके जाता है अरोटा में, अरोटा वाल्व, ठीक है। अरोटा वाल्व के बाद ये जाता है आपका कहाँ जाएगा, अरोटा में, एरोटा, ठीक है। मैं पहले बता दे रहा हूँ, फिर उसके बाद आपको फिगर से समझाऊंगा, जिससे कि अगर आपको ये आप इसे समझ लेते हैं तो फिगर में समझने में आपको काफ़ी आसानी हो जाएगी, ठीक है। अरोटा के बाद वो जाता है सीधे बॉडी में। अब बॉडी में कैसे जाएगा, तो बॉडी बॉडी में अलग-अलग जो हैं वो अपने नर्व्स गए हुए हैं, तो वो नर्व्स के थ्रू जाएगा। जैसे कि वो सबसे पहले जाएगा सुपीरियर या इंफीरियर, सुपीरियर में जाएगा या फिर उसे इंफीरियर कहते हैं, वो उस बॉडी पार्ट में जाएगा। सुपीरियर इंफीरियर क्या होता है हम आगे, आ, आगे बताता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद जाएगा राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम जाने के बाद फिर जाएगा ट्रिकुस्पाइड में। राइट एट्रियम में जाने के बाद कहाँ जाएगा, ट्रिकुस्पाइड, जो कि एक चैम्बर, एक दरवाजे की तरह होता है, जिसमें जो छोटे वाले वाल्व्स के बाद बड़े वाले में जाता है। फिर उसके जाने के बाद राइट, राइट साइड में जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है वो उसको लंग्स की तरफ भेजेगा, तो वो जाएगा राइट साइड के एट्रियम में, ठीक है। फिर उसके बाद पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा, ये पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा, फिर उसके बाद ये लंग्स में चला जाएगा, फिर लंग्स में वापस चला जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा तेरह स्टेप में ये काम करता है। अगर आपको स्टेप लिखूँ तो एक, दो, तीन, चार, ठीक है, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, ये नौ हो गया, ये दस, ये ग्यारह, ये बारह और ये तेरह। तो ये तेरह स्टेप में पूरा हमारा जो हार्ट है वो काम करता है, ठीक है। तो चलते हैं हम डायग्राम पे, देखते हैं ये कैसे काम, डायग्राम में कैसे है और डायग्राम पे कैसे काम करता है, ठीक है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये है ये अरोटा, जो कि हमने बताया था। अरोटा का काम क्या होता है कि इसके थ्रू जो हार्ट से ब्लड होता है वो बॉडी में जाता है। तो अलग-अलग इसमें नर्व्स बनी है, इस अरोटा के थ्रू क्या होता है, बॉडी जो, आ, जो ब्लड जो है वो बॉडी के अलग-अलग हिस्से में जाता है, ठीक है। फिर सुपीरियर वेन कैनवा, ये देखिए ये वाला है। अब इससे क्या होता है कि ये इसमें ब्लड आता है हार्ट में। हार्ट में ब्लड कहाँ से आता है, सुपीरियर मतलब ऊपर से। हमारा जो ब्रेन होता है, ब्रेन, ब्रेन के साइड का, तो ब्लड इधर से, इधर से आता है। सुपर मतलब उप, मतलब सुपर मतलब जानते हैं सुपर मतलब सबसे ऊपर होता है, तो अगर इसे याद करने का तरीका बताऊं तो सुपर मतलब जो कि सबसे अच्छा हो, सबसे मतलब ऊंचे स्थान पे हो। तो सब इससे आप समझ सकते हैं कि सुपर मतलब कि जो रक्त ऊपर से आ रहा है, हमारे मस्तिष्क की तरफ से आ रहा है हार्ट में, तो उसे सुपर वेन कैनवा कहते हैं। और ये कहाँ आता है, राइट एट्रियम में आता है। जितने भी अगर राइट एट्रियम में आएगा, ठीक है, राइट एट्रियम में क्या होता है, वो इम्प्योर ब्लड होता है। इम्प्योर जैसे कि उसमें सी ओ टू प्रेजेंस होता है, इसलिए उसे हम इम्प्योर ब्लड कहते हैं, ठीक है। सुपीरियर ऊपर होगा, फिर ठीक है इंफीरियर when when Canva, ठीक है। इससे क्या होता है कि इससे नीचे से ब्लड आता है, जैसे हमारे पैरों के साइड से जितनी भी या जो चेस्ट के नीचे वाले पार्ट, जैसे हमारा लेग हो गया, लेग के साइड से जो ब्लड नीचे से ऊपर आता है उसे कहते हैं इंफीरियर कैनवा, ठीक है, इंफीरियर कैनवा कहते हैं। अब उसके बाद यहाँ पे ट्रिकुस्पाइड वॉल्व, ट्रिकुस्पाइड वॉल्व क्या होता है कि राइट राइट एट्रियम और लेफ्ट राइट वेंट्रिकल के बीच में जो एक दरवाज़ा होता है दोनों के बीच का, उसे हम कहते हैं ट्रिकुस्पाइड वॉल्व, ठीक है। जैसे दो घर हो गया, दो घरों के बीच में एक दरवाज़ा होता है तो उसे हम दरवाज़ा कहते हैं, लेकिन यहाँ पे इसका नाम दिया गया है ट्रिकुस्पाइड वॉल्व, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं तो लेफ्ट साइड में तो, तो हमारे साथ लेफ्ट साइड में लेफ्ट एट्रियम होता है और लेफ्ट वेंट्रिकल्स होता है। तो इन दोनों के बीच का जो जिसे हम कहते हैं दरवाज़ा, मतलब जो अगर ये छोटा वाला भर जाए तो बड़े वाले में आता है, तो उसे कहते हैं माइट्रल वॉल्व्स, ठीक है, माइट्रल वॉल्व। फिर एरोटिक वॉल्व होता है, फिर उसके बाद पल्मोनरी वेंस होता है और पल्मोनरी आर्टरीज होता है, ठीक है। तो ये सभी हैं जो हमारे हार्ट में काम करते हैं, ठीक है। तो ये रहा हार्ट का फंक्शन कि ये कैसे, मतलब रक्त पहले कहाँ से आता है फिर कहाँ जाता है। बाकी आपको मैंने तेरह स्टेप बताए थे कि हार्ट तेरह स्टेप में कैसे काम करता है, कौन से ब्लड कहाँ से आ रहे हैं और कौन से ब्लड कहाँ से जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सभी था हार्ट के बारे में। अब हम जानते हैं कि कि हार्ट में जो सबसे पहले इसका जो खोज है वो किसने किया था। तो हार्ट का जो खोज है, मतलब रक्त जब blood circulation होता है उसका जो खोज किया है ये sir William Harvey, William Harvey ने किया, जो कि एक इंग्लिश फिजिक्स है, इंग्लिश फिजिशियन है। ये सोलह सौ अट्ठाईस में इन्होंने इसका जो है खोज किया था, ठीक है। तो ये रहा। अब जो हमारा हार्ट है ना, ये परफॉर्म करता है, कैसे करता है, कभी लब डब जिसे हम कहते हैं, अगर बायोलॉजिकल कहेंगे तो एल यू बी लब, फिर उसके बाद डी यू बी डब, ठीक है, लब डब। अगर इसके साइंटिफिक नेम जाने तो इसको अगर लब कर रहा है तो उसको करते हैं सिस्टोल, और अगर डब कर रहा है तो इसको कहते हैं रिस्टॉल। अगर हम हिंदी में कहें तो इसको कहते हैं संकुचना, संकुचन और रिस्टोल को कहें तो शिथिलन, ठीक है। तो ये हम इसको ऐसे कहते हैं। तो ये हो गया, ठीक है। अब हम छोटा-छोटा जनरल नॉलेज की बात कर लेते हैं। जो छोटा बच्चे होते हैं, जो जिनकी एज कम होती है, तो उनका जो, जो हार्ट है वो एक मिनट में 150 बार बीट करता है। जैसे हमारा, हम नॉर्मल ह्यूमन, हमारा जो एवरेज एज है, जो हम अगर बड़े हो जाते हैं तो कैसे हम लोग का, हम लोग का 72 बीट्स पर मिनट करता है ना, ठीक है। तो जो छोटे बच्चे होते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, उनकी जो हार्ट बीट है वो एक सौ डेढ़ सौ बीट्स पर मिनट होती है। और हम अगर एज में, अम, युवा हैं, यंग, यंग हैं, तो बहत्तर बीट्स पर सेकंड होती है। मतलब जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाती है, हार्ट बीट का जो टाइम है वो कम होता जाता है, बीट्स पर मिनट कम होते जाते हैं। और फिर इसके बाद इसमें कुछ छोटे से हैं, जैसे ये वाला आपको बताया था कि कौन चीज़ कैसे काम करता है। हाँ, हार्ट में एक चीज़ होता है, एक जिसे कहते हैं हम लोग पेस मेकर। पेस मेकर का काम क्या है, तो जो पेस मेकर होता है ना, वो हार्ट में वेव जनरेट करने का काम करता है। जैसे आपने कभी देखा होगा कि हॉस्पिटल में जो वेव है, ऐसी ऐसी मशीनें चलती रहती हैं, तो ये पल्स रेट होता है। पल्स रेट कैसे, जैसे जैसे हमारा हार्ट पंप करता है ब्लड, वो वेव के फॉर्म में चलता है ना, तो वो ये वेव बनाने का काम वो ये पेस मेकर करता है। पेस मेकर बेसिकली एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस होती है, मतलब नेच, अम, ये एक डिवाइस होती है जो कि हार्ट को वेव जनरेट करने में काम करती है। इस पेस मेकर के अंदर ना करंट प्रोड्यूस होता है, करंट प्रोड्यूस होता है जिससे कि हार्ट में वेव जनरेट होता है। हार्ट लब डब जो करता है ना, वो इस पेस मेकर के बदौलत करता है। ये पेस मेकर उसे हेल्प करता है। तो छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं जो कि हम जान लेते हैं कि पेस मेकर के बारे में हमने जान लिया, ठीक है। अब हम जानते हैं इसके बारे में। और जो, अ, हार्ट में जो हम ब्लड को ब्लड प्रेशर को हम चेक करते हैं, वो किसके फॉर्म में करते हैं, बीपी, मतलब कि ब्लड और प्रेशर, फुल फॉर्म इसका ब्लड प्रेशर होता है। तो जो नॉर्मली ब्लड प्रेशर होता है वो 120 होना चाहिए और 80 होना चाहिए, मतलब कि लब जो है 120 होना चाहिए और जो डब है वो 80 होना चाहिए, ठीक है। जिससे कि अगर इतना है तो हम मानते हैं कि हमारा जो ब्लड का प्रेशर है वो नॉर्मल है, ठीक है। अब, अब हाँ, वेट की बात कर लें तो जो नॉर्मल अपने जो एवरेज, जो एक हेल्दी ह्यूमन का जो हार्ट होता है उसका वेट जो होता है ना, वेट मतलब वजन, तो उसका वेट होता है 280 ग्राम से लेकर के 340 ग्राम, मतलब मैन की बात कर रहा हूँ, आदमी का, ठीक है। अगर वहीं वुमेन का बात करूँ तो उसका जो होता है वो दो सौ, सॉरी, दो सौ, सॉरी, दो सौ तीस से लेकर के, ठीक है, उसका होता है 280 ग्राम तक। ये वुमेन के, वुमेन का हार्ट एवरेज होता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हार्ट ट्रांसप्लांट जिन्होंने किया था, मतलब किसी एक व्यक्ति का हार्ट लेके दूसरे व्यक्ति में हार्ट को ट्रांसप्लांट करना, तो ये काम किसने किया था? क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, ठीक है। इनका C H R I S T I A N Christian B E R N A R D, Christian Barnard जो थे, इन्होंने सबसे पहला जो हार्ट का ट्रांसप्लांट किया था, मतलब किसी एक व्यक्ति का हार्ट लेके दूसरे व्यक्ति में उसको इंसर्ट मतलब लगा देना, तो वो किसी, अ, उन्होंने किया था क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, ठीक है। और अपने ह्यूमन बॉडी में जो है ना वो सबसे ज़्यादा अगर ब्लड कहीं स्टोर होता है तो वो होता है स्प्लीन में। स्प्लीन बॉडी का एक ऐसा पार्ट है जहाँ पे ब्लड, जिसे इसको, इसको ब्लड बैंक के नाम से भी जाना जाता है, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा ब्लड जो है वो स्टोर होता है, ठीक है। एक, एक जनरल क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि इस ह्यूमन हार्ट में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन ले जाता है, ठीक है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मतलब कि जो जिसमें सी ओ टू, सॉरी, इसमें सी ओ टू प्रेजेंट होता है, इस ब्लड को लंग्स के पास कौन ले जाता है, तो उसको ले जाता है पल्मोनरी आर्टरी ले जाता है, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी का काम क्या है कि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाता है लंग्स के पास और लंग्स को दे देता है कि इसमें ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है क्योंकि इसमें सी ओ टू है, तो आप इसे बाहर करो और हमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड दो, हमें बॉडी में सप्लाई करना है। तो गाइस, तो फ्रेंड्स ये था पूरे क्विक रिवीजन अपना टॉप चैप्टर ब्लड सर हार्ट का। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम ब्लड, ब्लड के बारे में पढ़ेंगे कि ब्लड होता क्या है, वो कैसे काम करता है और वो बॉडी में कैसे उसका वर्किंग है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।